Everyone, welcome to my YouTube channel. तो अभी आप लोग को जो हम पढ़ाने जा रहे हैं वो है Science and Tech, और हम उसमें जितने भी मिसाइल सिस्टम है उसके बारे में आपको पढ़ाएँगे, जो बीपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से होगा, सेवेंथ बीपीएससी जो अभी के हिसाब से 30 सितंबर को होगा। ठीक है, तो देखो आप मिसाइल सिस्टम जो है, मिसाइल सिस्टम उसमें हम लोग स्टैटिक पोर्शन से चलेंगे। स्टैटिक मतलब जो भी आपका बेसिक है, ठीक है, बेसिक लेवल से चलेंगे। स्टैटिक का मतलब जो एक स्टैटिक पोर्शन है और वहाँ से लेके चलेंगे करंट अफेयर्स तक। ठीक है, तो ये डायनामिक पोर्शन होगा, स्टैटिक मतलब जो फिक्स है। ठीक है, तो हम लोग देखते हैं मिसाइल जो है based on the speed, speed के हिसाब से तीन कैटेगराइजेशन में डिवाइड है। एक होता है सबसोनिक मिसाइल, दूसरा होता है सुपरसोनिक और थर्ड होता है हाइपरसोनिक मिसाइल। जो सबसोनिक मिसाइल होता है बच्चों, वो जो उसका जो स्पीड होता है वो साउंड के स्पीड से स्लो होता है। सबसोनिक का स्पीड जो होता है साउंड के स्पीड से स्लो होता है, that is called subsonic speed, subsonic missile. ठीक है, उसका एग्जाम्पल आपको ध्यान पे रखना है, वो है पृथ्वी का शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल। देखो मिसाइल के अगर देखोगे तो दो टाइप के मिसाइल होते हैं, एक होता है ballistic missile based on the trajectory, next part हम लोग ट्रैजेक्टरी ही पढ़ेंगे, और बैलिस्टिक मिसाइल होता है, दूसरा होता है क्रूज मिसाइल। इसको बहुत डिटेल में हम लोग देखेंगे, तो अब बस आपको ये ध्यान पे रखना है, जो आपका सबसोनिक का एग्जाम्पल है वो शॉर्ट रेंज मिसाइल होता है जो कि बैलिस्टिक मिसाइल है, और पृथ्वी ध्यान पे रखना है, Prithvi is the example of subsonic missile, Prithvi का शॉर्ट रेंज, ये भी ध्यान पे रखना है। सुपरसोनिक मिसाइल जो होता है वो स्पीड के, साउंड के स्पीड से फास्टर होता है, और उसका जो स्पीड होता है उस, उसको एक यूनिट से देखते हैं हम लोग, मैच बोलते हैं उसको, वो 1 मैच से बड़ा होता है और 5 मैच से छोटा होता है, that is called supersonic missile. तो देखो नाम पे सबसोनिक, सुपरसोनिक, हाइपरसोनिक, तो हाइपरसोनिक जो होता है वो 5 times faster than the sound of speed, ठीक है, और वो 5 मैच से बड़ा होता है इसका स्पीड। तो एक होता है साउंड से छोटा, एक साउंड से बड़ा लेकिन 1 से लेके 5 मैच के बीच में, और एक साउंड से बहुत ज़्यादा फास्ट 5 टाइम्स, और उसका स्पीड क्या होता है 5 मैच से ज़्यादा। अगर हम सुपरसोनिक मिसाइल का एग्जाम्पल देखें तो ब्रह्मोस मिसाइल अभी हम आगे देखेंगे, जो कि सुपर सोनिक क्रूज मिसाइल है, मैंने अभी बताया था। तो ब्रह्मोस के जितने भी मिसाइल्स होंगे वो क्रूज मिसाइल होंगे। उसके बाद पृथ्वी का जो होगा मिसाइल वो बैलिस्टिक में आ जाता है। नेक्स्ट जो अगर हाइपरसोनिक का देखोगे तो शौर्य और सागरिका, ये जो मिसाइल है ये 7.5 मैच है, 5 से ज़्यादा है, इसलिए हाइपरसोनिक मिसाइल। तो अगर मैं आसान भाषा में बताऊं तो आपको तीनों को समझ में आना, बेसिक बेसिक सबसोनिक मतलब साउंड के स्पीड से कम है, सो, उसके बाद सुपरसोनिक जो साउंड से ज़्यादा है लेकिन 1 मैच से लेके 5 मैच के बीच में है। थर्ड है आपका हाइपरसोनिक मिसाइल जो कि आपका साउंड से 5 टाइम्स फास्टर है और उसका स्पीड 5 मैच से ज़्यादा है। बस इतना ही ध्यान रखना, बेस्ड ऑन द ट्रैजेक्टरी।
ठीक है, इसको देखते हैं। ट्रेजेक्टरी के हिसाब से क्रूज मिसाइल होता है, बैलिस्टिक मिसाइल होता है। पहले हम डायग्राम से समझते हैं। ये बैलिस्टिक मिसाइल है, मतलब ये एक तरह से आपने class, I guess class ninth में पढ़ा ही होगा। अगर हम बॉल को ऐसे फेंकते हैं और जाता है, ठीक है, इस तरह से गिरता है बॉल, ठीक है, ड्यू टू ग्रेविटी, ठीक है, ग्रेविटी। तो इस तरह का जो ट्रेजेक्टरी फॉलो होता है उसको हम बोलते हैं बैलिस्टिक। तो बैलिस्टिक मिसाइल का क्या होता है ना, एक बार आपने लॉन्च कर दिया लॉन्च साइड से, तो इसको कंट्रोल आप नहीं कर सकते हो, ये यहीं जाके गिरेगा टारगेट। तो इसका टारगेट जो होता है ना वो इस तरह से ये टारगेट को पूरा करता है। लेकिन अगर क्रूज मिसाइल देखें तो उसका ये ट्रेजेक्टरी होता है, ठीक है। तो इसको आप क्या कर सकते हो कि जब आपने इसको लॉन्च कर दिया तो बीच में इसका टारगेट चेंज कर सकते हो, क्रूज का टारगेट चेंज कर सकते हो, बैलिस्टिक का टारगेट चेंज नहीं होगा। तो देखो बैलिस्टिक में क्या होता है, जो इसका पाथ होता है वो हाई आर्क होता है, दिख रहा है आपको, बैलिस्टिक ट्रैजेक्टरी होता है, ठीक है। और लो ट्रेन हगिंग होता है किसका, फ्लाइट किसका, क्रूज का। देखो ये जमीन से काफ़ी छोटा सा हाइट से ऊपर पे उड़ता है, ये काफ़ी हाइट पे जाता है, ठीक है। Can be control during the flight, अभी बताया किसको, क्रूज को हम कंट्रोल कर सकते हैं, बैलिस्टिक को कोई कंट्रोल नहीं कर सकते। एक बार आपने लॉन्च कर दिया वो जाकर गिरेगा ही, ठीक है। प्रोपल्शन मतलब होता है क्या फ्यूल होता है, इसमें जेट इंजन का यूज करते हैं। Initial boost after which the fall under gravity, किसी भी बॉल को आप एक बार फेंकोगे ना ऐसे करके, ठीक है, अगर बॉल को बॉल को ऐसे फेंके तो वैसे ही बनेगा, बैलिस्टिक ही बनेगा, ठीक है। तो एक बार फेंक दिए मतलब उसमें एक बार आपने एनर्जी दे दिया, तो ऐसे इसमें इनिशियल बूस्ट आफ्टर क्या होता है, fall of the gravity, gravity लगता है हर पॉइंट पे नीचे की तरफ, तो ऑटोमेटिकली ये नीचे गिरेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, एक्यूरेसी देखोगे तो जनरली मोर एक्यूरेट क्रूज होता है, लेस एक्यूरेट बैलिस्टिक होता है, ठीक है। रडार इवेजन देखोगे तो evader often by the flying low, low fly पे करता है ना, तो ये जल्दी डिटेक्ट हो जाता है क्रूज मिसाइल। ये रडार इसको इंटरसेप्ट कर सकता है बैलिस्टिक को भी, और ये कम हाइट पे होता है तो इसको भी कर सकता है, ठीक है। अब देखो जितने भी ब्रह्मोस मिसाइल होते हैं, ध्यान पे रखना, एकदम बेसिक है, ये बीपीएससी पूछेगा, यही फंसाएगा आपको। जितने भी आपको क्रूज मिसाइल है उसके एग्जाम्पल, जितने भी ब्रह्मोस मिसाइल होंगे that is example of example of cruise, यही आपसे एग्जाम में पूछेगा। बैलिस्टिक का एग्जाम क्या है, अग्नि एंड पृथ्वी, ये दो चीज आपको ध्यान पे रखना। This is basic, this can be a question, ठीक है, इन एग्जाम, ठीक है। तो अब देखते हैं प्रोपल्सन के हिसाब से। प्रोपल्सन का मतलब होता है कि क्या इसमें लिक्विड यूज होता है, लिक्विड मतलब लिक्विड ही नहीं, मतलब क्या इसमें हम लोग फ्यूल यूज करते हैं, ठीक है। तो फ्यूल क्या यूज करते हैं, तो पहला होगा सॉलिड प्रोपल्सन। सॉलिड मतलब हम सॉलिड प्रोपल्सन यूज करते हैं इसमें, that is called S T P B, इसको ध्यान पे रखना, ठीक है। हाइड्रोक्सिल टर्मिनेटेड पॉलीब्यूटाडाइन, ठीक है, ठीक है, फ्यूल यूज करते हैं इसमें। ये सिंपल होता है, लो कॉस्ट होता है और रिलायबल होता है, ये भी ध्यान पे रखना। और सॉलिड जितने भी पृथ्वी और ब्रह्मोस, जो स्टार्टिंग वाला ब्रह्मोस थे ना, उसमें हम लोग सॉलिड प्रोपल्सन यूज करते हैं। अगर आपको पता होगा, अभी मैंने पढ़ा है, तो ब्रह्मोस क्या है, क्रूज मिसाइल है। पृथ्वी क्या है, क्या है बताओ, वेरी गुड, बैलिस्टिक मिसाइल है, ठीक है। नेक्स्ट देखो, लिक्विड प्रोपल्सन में क्या यूज होता है, लिक्विड फ्यूल यूज कर होता है, जैसे mainly liquid hydrogen, liquid oxygen oxidise हो जाता है, नाइट्रोजन Tetra oxide N two O four, hydra, hydrazine, ठीक है, ये यूज होता है। देखो अगर हम देखें ये हायर एफिशिएंसी होता है और थ्रोटल एबिलिटी होता है इसमें अंदर। आपको दो ही चीज़ ध्यान पे रखना है, क्या रखना है कि हम लिक्विड में लिक्विड हाइड्रोजन और लिक्विड ऑक्सीजन यूज करते हैं, यही दो आपसे पूछेगा, ठीक है। यहाँ पे आप अगर एस टी पी बी भी याद रख लेते हो तो मोर देन सफिशियंट है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं हाइब्रिड। हाइब्रिड मतलब जिसमें सॉलिड और लिक्विड दोनों हो, जैसे ब्रह्मोस का हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल जो है ना, ये प्रोटोटाइप है, ठीक है, इसमें यूज हुआ है, ठीक है। हाइब्रिड। क्रायोजेनिक क्या होता है, जिसमें हम लिक्विड ऑक्सीजन यूज करते हैं और हाइड्रोजन यूज करते हैं। वेरी हाई एनर्जी एफिशिएंसी है इसका, और ये किसमें यूज हुआ है, लॉन्ग रेंज अग्नि का फाइव, अग्नि फाइव आई सी बी एम का मतलब होता है इंटर कंटिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल। अभी आगे हम लोग देखेंगे तो अग्नि फाइव जो है ना वो इंटर कंटिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल है। इंटर कंटिनेंटल मतलब दूसरे कंटिनेंट में भी हम भेज सकते हैं, इसका लॉन्ग रेंज है, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या यूज किए, क्रायोजेनिक। ये लेटेस्ट जा रहे हैं, जैसे जैसे हम जैसे जैसे हम जैसे जैसे सॉलिड से लिक्विड आए, लिक्विड से हाइब्रिड आए, हाइब्रिड से क्रायोजेनिक आए, सब लेटेस्ट में जा रहे हैं, ठीक है। अब रैमजेट और स्क्रैमजेट जो होता है वो एयर ब्रीदिंग इंजन होता है, उसके इंजन भी एयर ब्रीथ करते हैं, ठीक है, सो that उसके अंदर उतना एफिशिएंसी होता है और use for the hypersonic ballistic and cruise missile दोनों के लिए यूज होता है। जितने भी हाइपरसोनिक है ना, हाइपरसोनिक का मतलब होता है स्पीड ग्रेटर देन फाइव मैच, ठीक है। तो दोनों तरह के मिसाइल के लिए यूज होता है, बैलिस्टिक के लिए भी और क्रूज के लिए भी। तो जो भी ब्रह्मोस का जो सेकेंड वर्जन है ना, ये आपका रैमजेट और स्क्रैमजेट इंजन यूज होने वाला। अब जो एक प्रोग्राम है integrated guided missile development programme, ये आपको पता होना चाहिए। क्यों पता होना चाहिए? क्योंकि ये ए पी जे अब्दुल कलाम के अंदर में स्टार्ट हुआ था। Indian ministry of defence programme for the research and development of the comprehensive range of missile managed by the DRDO and Ordnance Factory Board. Project started in 1982-83 under the leadership of Abdul Kalam, who oversaw ending in 2008. 2008 तक उन्होंने इसको लीडरशिप किया था, उन्हीं के अंदर ये स्टार्ट हुआ था, ठीक है। अब देखो इसमें किस किस तरह के मिसाइल है, एक है short range, long range, medium range, ठीक है। तो देखो शॉर्ट रेंज में surface to surface, example Prithvi याद रखना है। फिर surface to surface missile, long range में अग्नि, दोनों याद रखना है। पृथ्वी क्या है, पृथ्वी क्या है, surface to surface short range, ये किसके अंदर आता है, अभी बताया था, सब सोनिक के अंदर आता है, ऊपर बताया था, ठीक है। उसके बाद सरफेस टू सरफेस अग्नि क्या है, लॉन्ग रेंज, तो पृथ्वी अग्नि, उसके बाद आकाश। देखो पहले आप पृथ्वी देखोगे, ठीक है, फिर अग्नि देखोगे, फिर आकाश की तरफ देखोगे, ऐसे याद रखो, ठीक है। पृथ्वी अग्नि आकाश, आकाश क्या है, मीडियम रेंज है, लेकिन सरफेस टू एयर है। आकाश कहाँ है, एयर में है ना, इसलिए सरफेस टू एयर, ठीक है। उसके बाद क्या है, short range surface to air missile Trishul. Trishul कहाँ मारोगे, एयर में ना।
<coughs> एयर में मारोगे, इसलिए सरफेस के एयर तरफ मारोगे। आकाश कहाँ है? सरफेस टू एयर की तरफ, इसलिए सरफेस टू एयर। ये मीडियम रेंज है, ये शॉर्ट रेंज है, ठीक है। त्रिशूल आप कितने देर तक फेंकोगे? थोड़ा ही दूर फेंकोगे, इसलिए शॉर्ट रेंज है। मीडियम रेंज क्यों बोला इसको? क्योंकि आकाश कहाँ से स्टार्ट होता है? मीडियम रेंज से, इसे याद रख सकते हो। एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल एक नाग है, Nag is anti tank guided missile, ये भी ध्यान, गाइडेड मिसाइल में इसको जिसको गाइडेड किया जाए, ठीक है, कैसे मूव करना है। बैलिस्टिक मिसाइल का पृथ्वी वन टू थ्री आया हुआ, ये मैंने एग्जाम्पल के तौर पर बता दिया। एक धनुष करके है, तो Indian short range ship launch, ship है ये, बैलिस्टिक मिसाइल है। तो ध्यान रखना जो धनुष है ना वो शिप का शॉर्ट रेंज है, शॉर्ट रेंज है और बैलिस्टिक मिसाइल, इतना याद रख लिए काफी है, ठीक है। ये third variant of Prithvi missile family which include the Prithvi one two three air defence, इतना याद रखने की जरूरत ही नहीं है, मैंने कंप्लीटनेस के लिए डाला। आप इतना याद रखो, धनुष क्या है, सीप पर से लॉन्च होता है और बैलिस्टिक मिसाइल है और शॉर्ट रेंज है, इतना ही ध्यान रखो, मोर देन सफिशिएंट है। अब देखो प्रहार, नाम कितना अच्छा, प्रहार कर देंगे, ठीक है। शॉर्ट रेंज है ये, इसमें सॉलिड प्रोपेलेंट है, जैसे ही सॉलिड प्रोपेलेंट आ जाए समझ जाओ बहुत पुराना है ये। और रोड मोबाइल है, बैलिस्टिक मिसाइल है, design for tactical strike against the close range target, close range solid है, क्लोज रेंज टारगेट, ठीक है। अब देखो पृथ्वी हो गया, धनुष हो गया, प्रहार हो गया, ये सारे शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है। मैंने शॉर्टकट बता दिया क्योंकि क्वेश्चंस यहीं से आएंगे, ठीक है। तो ये करंट अफेयर्स का सीरीज है, आई होप आप एंजॉय कर रहे होगे, ठीक है। और आप अपने मेरे, अ, यूट्यूब पे जाके और भी लेक्चर्स आप देख सकते हो, नंबर ऑफ लेक्चर, एक एक लेक्चर आपके लिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो अब देखते हैं अग्नि। अग्नि का जो है पहला है शॉर्ट रेंज जो 700 किलोमीटर तक ट्रेवल करता है, मीडियम रेंज भी है, इंटरमीडिएट रेंज भी है, इंटर, इंटरमीडिएट का दो टाइप है। अब इसमें भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके लिए दो है, अग्नि फाइव और अग्नि सिक्स। अग्नि फाइव इंटर कंटिनेंटल है और ये भी अग्नि भी इंटरकॉन्टिनेंटल है। इंटरकॉन्टिनेंटल का रेंज देखो 5000 किलोमीटर, यहाँ से मारेंगे ना तो तुम समझ जाओ कि हम लोग जो हम लोग से बदमाशी करता है ना टर्की, उसको भी ला सकते हैं, ठीक है। हमने उसको मदद किया लेकिन तब भी वो अच्छा, अच्छा नहीं देता कमेंट। तो देखो ये अपार्ट फ्रॉम जोक, ठीक है, इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइल 5000 किलोमीटर तक जा सकता है, समझ जाओ 5000 किलोमीटर कम नहीं होता है, ठीक है। अब देखो आईसीबीएम, आईसीबीएम आप देखोगे तो long range ballistic missile Turkey 5000 kilometre से ज़्यादा ही होगा, ठीक है। हम लोग 5000 किलोमीटर है तो 5000 बहुत ज़्यादा नहीं हुआ, 8000 किलोमीटर भी इंटरकॉन्टिनेंटल है तो आप समझ जाओ कि 5000 किलोमीटर है तो हम इंडिया के किसी भी कोने से पाकिस्तान को उड़ा सकते हैं, ठीक है। तो देखो आईसीबीएम का मतलब होता है इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल। ये क्या होता है, लॉन्ग रेंज मिसाइल होता है that are capable of delivering nuclear warhead across the continent, ठीक है, समझ में आया। अब देखो नेक्स्ट देखो, एक है सागरिका और शौर्य के fifteen. Sagarika is Indian submarine launch ballistic missile, तो सीधा लिख दो बैलिस्टिक मिसाइल याद करने के लिए, ठीक है। उसके बाद with a range of seven kilometre, not so important, बस इतना ध्यान रखो सागरिका के फिफ्टीन जो है ना वो क्या है, बैलिस्टिक मिसाइल है। ब्रह्मोस ये इंपॉर्टेंट है, manufacture by India and Russia, दोनों रसिया ने मेनली इंडिया को सपोर्ट किया, दोनों मिलकर बना रहे ब्रह्मोस। और ये क्या है, ये क्या है, ये क्रूज मिसाइल है, देखो मैंने हाईलाइट पहले से कर दिया है, क्रूज मिसाइल है, ठीक है।
BrahMos PJ ten is a short range ramjet, मतलब लेटेस्ट है, power single warhead supersonic anti ship land attack, ठीक है, ध्यान पे रखो, इतना क्रूज मिसाइल इतना more than sufficient, India Russia मिलके बनाया, ये काफ़ी है। निर्भय, निर्भय इंडिया का first indigenous produce cruise missile. देखो जो भी ब्रह्मोस जो भी बैलिस्टिक है ना उसको मैंने पहले कंप्लीट करा दिया, अब सारे क्रूज आएंगे, ठीक है। सिमिलर टू यूएस का जो टोमाहॉक है और रसिया का club S S N twenty seven, उसके बराबर इंडिया का जो इंडिजीनियस मतलब खुद से डेवलप किया हुआ क्रूज मिसाइल जो वो निर्भय है, ठीक है। इग्ला एस मिसाइल, ये क्या है, रसिया ने इंडिया को दिया, ये hand held anti aircraft missile to India, ठीक है। हैंड हेल्ड है मतलब man portable air defence system है, मैन पैड इसको बोलते हैं, रेंज सिक्स किलोमीटर है और target altitude six three five five kilometre है। ध्यान रखना, अगला एस मिसाइल जो है ना रसिया ने दिया और ये पोर्टेबल है, पोर्टेबल मतलब इसको कहीं भी लेके जा सकते हो, छोटा सा है, ठीक है। बैरक एट क्या है, बैरक एट जो है इंडो इजराइल का, इजराइल ने इंडिया को दिया, सरफेस टू एयर मिसाइल है, ठीक है, सरफेस टू एयर मिसाइल है, एक मिनट, ठीक है। एस फोर हंड्रेड ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी लेटेस्ट न्यूज में से है और ये रसिया ने इंडिया को दिया, ये भी ध्यान पे रखना है, सरफेस टू एयर मिसाइल। तो I hope कि आपने इसको एंजॉय किया, मोर देन सफिशिएंट अगर इसको आप कर रहे हो डेफिनेटली अगर मिसाइल सिस्टम से क्वेश्चन आता है तो आपको मिलेगा। तो ये Science and Tech का भी लेक्चर आएगा और मैं आपको एश्योर करता हूँ कि आने वाला एट टू टेन लेक्चर मैं दूंगा, इसका भी मॉडर्न हिस्ट्री का भी एक लेक्चर आ गया और चार से पाँच लेक्चर आपका इकोनॉमिक्स का आ गया, तो ये तीन तो डेफिनेटली आपका आएगा। और आने वाला समय में एक से दो लेक्चर मैं बायोलॉजी करवाऊंगा, ठीक है। बायोलॉजी आपका मोर देन सफिशिएंट होगा उतना आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो आपका, तो बायोलॉजी कर लोगे और Science and Tech कर लोगे तो जो भी बायोलॉजी के क्वेश्चन तीन से चार ही बायोलॉजी सब आएंगे I guess, और मैक्सिमम Science and Tech के करंट अफेयर्स से आएंगे, तो इसलिए ये कंप्लीट हो जाएगा पोर्शन। मॉडर्न हिस्ट्री मैं करवा ही रहा हूँ, इकोनॉमिक्स भी अब थोड़ा अच्छा क्वेश्चन आ रहा है तो मैं यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से करवा रहा हूँ, सो that जो बीपीएससी वहाँ तक बढ़ेगा। अगर मान लो आपसे पूछ दिया कि एसएलआर क्या होता है, सीआरआर क्या होता है, तो ये आपको पक्का पत्ता होना चाहिए, तो ये मैंने अपने लेक्चर में ऑलरेडी पढ़ा दिया, तो just go and check out, ठीक है। Thank you everyone.